नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. खबर मौसम से जुड़ी है, जहां मौसम का ताजा अपडेट लेकर हम हाजिर हो गए हैं। राजधानी patna समेत Bihar के कई जिलों में मौसम को लेकर लगातार अलर्ट जारी किया जा रहा है। आज हम 24 जनवरी की मौसम की बात करें तो आज के दिन का मौसम का हाल जो है वो बेहद डरावना रहने वाला है। मौसम विभाग की तरफ से ये जानकारी दी गई है कि आज के दिन मौसम का मिजाज बेहद बदला बदला नजर आएगा। साथ ही साथ Bihar के कुछ जगहों पर बारिश भी हो सकती है। एक तरफ जहां लोग 26 जनवरी का इंतजार कर रहे हैं, गणतंत्र दिवस का इंतजार कर रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ मौसम का भी मिजाज जो है वो बदलता हुआ नजर आ रहा है। आने वाले दिनों में मौसम का हाल क्या रहने वाला है और कब तक मौसम का मिजाज ऐसा ही रहने वाला है, चलिए हम सब कुछ आपको विस्तार से इस वीडियो में बताते हैं। अभी लगातार कड़ाके की ठंड पड़ रही है। patna समेत प्रदेश के कई शहर में शीतलहर की चपेट में है। इस बीच मौसम विभाग ने राज्य भर में घने कोहरे की चेतावनी जाहिर की है। बुधवार को कुछ हिस्सों के लिए कोहरे को लेकर ऑरेंज अलर्ट और कुछ में येलो अलर्ट बताया है। 24 घंटे के भीतर राज्य के 13 शहरों में भीषण शीत दिवस और शीत दिवस की स्थिति रहेगी। राजधानी patna में पहाड़ों से भी ज्यादा ठंड पड़ रही है। यहाँ दिन का पारा हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला से भी कम दर्ज किया गया है। patna और गया में मंगलवार को घने कोहरे की चपेट में रहा है। patna समेत 27 शहरों का न्यूनतम तापमान 10 डिग्री सेल्सियस से नीचे रहा है। 19 शहरों का अधिकतम तापमान गिरा है और 12 का बढ़ा है। बांका में 3.7 डिग्री सेल्सियस के साथ प्रदेश का सबसे ठंडा शहर रहा है। सबसे अधिक तापमान 22.4 डिग्री सेल्सियस से फारबिसगंज में दर्ज किया गया है। बांका का 3.7 डिग्री सेल्सियस न्यूनतम तापमान रहा है। सबौर का 4, गया, जमुई, नवादा, मोतिहारी में 4.8, पूसा, शेखपुरा, भागलपुर और बक्सर में दशमलव दो से लेकर 6 डिग्री सेल्सियस जो है वो तापमान दर्ज किया गया है। patna मंगलवार को शिमला से भी ज्यादा ठंड रहा है। patna का अधिकतम तापमान 13.3 डिग्री सेल्सियस और शिमला के एयरपोर्ट एरिया का 15 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया है। पूरे दिन गहना कोहरा छाया रहा। patna के अधिकतम तापमान में 4.7 डिग्री सेल्सियस का गिरावट जो है वो मंगलवार में शीतलहर जैसी हालात बने रहे हैं। धूप नहीं निकलने के कारण लोगों को हाड़ कपकपाने वाली ठंड का एहसास हुआ है और न्यूनतम तापमान 1.7 डिग्री सेल्सियस बढ़ोतरी हुई है।
एक तरफ जहां अगर हम बात राजधानी patna की करें तो राजधानी patna का जो मौसम है वो शिमला से भी ज्यादा ठंड वाला मौसम है, क्योंकि अगर हम अगर अधिकतम तापमान की बात करें तो बीते दिन मंगलवार का patna का अधिकतम तापमान 13.7 था और शिमला का अधिकतम तापमान 15 डिग्री सेल्सियस था। अब इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि मौसम जो है वो राजधानी patna में किस तरीके से है। एक तरफ जहां लगातार शीतलहर का प्रकोप जारी है, स्कूल में बच्चों को जाने से साफ-साफ अभी मना कर दिया गया है, स्कूलों को बंद कर दिया गया है और खास करके आने वाले दिनों में मौसम का हाल कुछ ऐसा ही रहने वाला है।